Hello learners, so this is Ashish Kumar and I hope you all are doing good. Students, हम देखना चाहेंगे कि हमारा एंड्रॉयड डिवाइस कहीं कॉम्प्रोमाइज तो नहीं है या उसमें कोई वल्नरेबिलिटी तो नहीं है। तो आज उसी प्रोसेस के लिए हम यूज लेने वाले हैं MVT का, मोबाइल वेरिफिकेशन टूल किट। एक ऐसा टूल जो मेरे पूरे सिस्टम को स्कैन करके, एंड्रॉयड डिवाइसेस को स्कैन करके ये बता देता है कि क्या उनमें कोई वल्नरेबिलिटी तो नहीं है या वो डिवाइसेस पहले से कॉम्प्रोमाइज तो नहीं हो चुके हैं। इसके अलावा अगर आप में से कोई भी Ethical Hacking, Penetration Testing या बग बाउंटी हंटिंग जैसे एडवांस कोर्सेज में enroll होना चाहता है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको फॉर्म लिंक मिल जाएगा जिसे आप फिल करके आज enroll कर सकते हैं अपने फेवरेट कोर्स में। तो बिना देरी करते हुए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम विजिट करेंगे हमारे ब्राउजर पे और वहां जाके लिखेंगे MVT यानी mobile verification tool kit GitHub. तो हमने यहाँ पे लिखा MVT plus mobile verification and GitHub लिख देते हैं साथ में। गिटहब ऑटोमेटिकली इस यूआरएल को ओपन कर देगा, यानी इसका एड्रेस हमें लाकर दे देगा। तो यहाँ पे MVT project आ चुका है, हम इस पर क्लिक करेंगे, पहले फाइल को डाउनलोड करेंगे एंड then देखते हैं आगे का प्रोसेस क्या रहेगा। हम ये मान के चल रहे हैं कि हमें आइडिया नहीं है कि इंस्टॉलेशन कैसे होगा। जब हम स्क्रॉल डाउन करेंगे तो ऑटोमेटिकली इसके स्टेप्स हमें गाइड कर देंगे कि आप किस तरीके से MVT को इंस्टॉल कर सकते हैं। यहाँ पे एक और चीज हमें देखने को मिली कि सर आप PIP के जरिए भी डायरेक्ट MVT को इंस्टॉल कर सकते हैं। तो अगर बाय चांस हमारा ये टूल वर्क नहीं करता है, यानी ये फाइल्स वर्क नहीं करती है, तो मैं PIP के जरिए MVT tool को इंस्टॉल कर दूंगा। तो अभी हमने कोड पे क्लिक करा, URL के जरिए फाइल को कॉपी करा और अपने टर्मिनल पे जाके गिट क्लोन कमांड के जरिए फाइल को डाउनलोड कर देंगे, यानी क्लोन कर देंगे। तो यहाँ पे हम इसे रूट परमिशन प्रोवाइड कर देते हैं, ग्रेट। और यहाँ कमांड रन करेंगे git space clone and URL of MVT यानी mobile verification tool kit. File फिलहाल यहाँ पे डाउनलोड हो चुकी है। ls लिखेंगे तो हमारे पास MVT नाम का फोल्डर आ चुका है, तो हम लिखेंगे cd MVT और ls लिखेंगे तो यहाँ पे कुछ फाइल्स मेरे पास विजिबल है जिसमें बहुत ही कॉमन सी बात है कि सर setup.py नाम की फाइल है, सीधा उसके जरिए टूल को इंस्टॉल कर लिया जाए। तो हम यहाँ पे कमांड लिखेंगे python space setup.py। पहले ऐसे ही इसको लिख के एंटर प्रेस करेंगे। अगर इसके इंस्टॉलेशन में इशू आता है तो मैं setup.py के बाद इंस्टॉल वर्ड का यूज लेके इसे कॉन्फ़िगर कर दूंगा या इसे गाइड कर दूंगा कि हमें सॉफ्टवेयर को इंस्टॉल करना है। हमने एंटर प्रेस करा तो आप देख सकते हैं यहाँ पे इसने सेटअप फाइल को रन करने के बाद हमसे रिक्वेस्ट करा है कि सर हम जो आगे का कमांड्स है, आर्ग्यूमेंट्स है, वो शेयर करें कि हम यहाँ पे क्या ऑपरेशन परफॉर्म करना चाहते हैं। तो हम इंस्टॉल करना चाहते हैं, इंस्टॉल लिख के एंटर प्रेस कर देंगे। तो इस टूल का इंस्टॉलेशन जो स्टार्ट हो चुका है। मैं इसे थोड़ा जूम आउट कर देता हूँ ताकि आप सबको चीजें क्लियर विजिबल हो, है ना। ऑल्दो इसने हमें कुछ रिकमेंड भी करा है स्टार्टिंग में ही रन होते ही, हम उस लाइन को भी रीड कर लेते हैं क्या इसने हमें क्या रिकमेंड करा था। तो यहाँ पे हमें रिकमेंड कर रहे हैं कि सर आप अवॉइड करिए सेटअप डॉट फाइल को डायरेक्ट एग्जीक्यूट करने का, बट हमने तो यहाँ पे एग्जीक्यूट कर दिया है। सो यहाँ पे स्टूडेंट्स हम देख सकते हैं कि हमारा जो MVT है वो सक्सेसफुली इंस्टॉल हो चुका है विदाउट एनी एरर। सॉफ्टवेयर का इंस्टॉलेशन बिल्कुल कंप्लीट हुआ है। तो अब अगर आप MVT लिखते हो और एंटर प्रेस करते हो तो देखते हैं क्या आउटपुट लेके आता है। फिलहाल ये फोल्डर के अंदर जा चुका है तो हमें बैक आना पड़ेगा।
और देखते हैं क्या यहाँ पे कोई ऐसी फाइल है जो हम रन कर सकते हैं। ठीक है, टूल इंस्टॉल हो चुका है तो मैं और बैक आ जाता हूँ किसी ऐसे फोल्डर में जहाँ पे एमवीटी नाम का फोल्डर ना हो, और अब यहाँ पे एमवीटी कमांड एग्जीक्यूट करता हूँ। एक फोल्डर और बैक आना पड़ेगा मैं, MVT and enter. So students, because हमें इस चीज़ का कंफर्मेशन मिल चुका है कि हमारा एमवीटी टूल इंस्टॉल हो चुका है, हम कमांड लिखेंगे एमवीटी डैश एंड्रॉइड। अगर एंड्रॉइड डिवाइस को स्कैन करें तो डैश एंड्रॉइड लिखेंगे, और अगर आप आईओएस डिवाइस को स्कैन करना चाहते हैं तो वो भी इस टूल के जरिए पॉसिबल है। आपको बस एमवीटी डैश आईओएस लिखना है और उसका जो पूरा सेटअप आपके सामने आ जाएगा, जैसे एंड्रॉइड का फिलहाल आपको शो कर रहा है। तो यहाँ पे मुझे इसकी पूरी हेल्प दिखा रहा है कि हम इसको किस तरीके से यूज ले सकते हैं। तो अगर आप एडीबी चेक करना चाहते हैं वो कर सकते हैं। एडीबी कनेक्शन पहले आप परफॉर्म करेंगे, देन उसके बाद अपने पूरे एंड्रॉइड को आप स्कैन कर सकते हैं, उससे रिलेटेड बग्स रिपोर्ट देख सकते हैं। काफी सारे ऑप्शन आपको यहाँ पे शो कर रहा है, है ना। अब आईओसी का मतलब है इंडिकेशन ऑफ कॉम्प्रोमाइज। हम देखना चाहेंगे हमारा डिवाइस जो है वो क्या इंडिकेट कर रहा है कि वो कॉम्प्रोमाइज हुआ या नहीं। But before executing this command हम सबसे पहले चेक एडीबी कमांड को एग्जीक्यूट करेंगे, जिसकी वजह से हमें कंफर्म हो जाए हमारा डिवाइस एडीबी से कनेक्ट है कि नहीं, और बाकी के ऑपरेशंस कुछ ये खुद ही मेंटेन कर लेगा। तो हमने हमारे डिवाइस को फिलहाल यहाँ पे कनेक्ट कर दिया है, और अब हम यहाँ पे कनेक्ट टू वर्चुअल मशीन के ऑप्शन को टिक करेंगे, अपनी काली मशीन को टिक करेंगे और ओके बटन पे क्लिक कर देंगे। सक्सेसफुली हमारा डिवाइस शायद ऐड हो चुका होगा, शायद नहीं हुआ होगा, इट्स ओके. हम एक बार कमांड रन करेंगे एमवीटी एंड्रॉइड चेक एडीबी और एंटर प्रेस करेंगे। तो अब ये कंफर्म कर रहा है कि एक डिवाइस इससे जुड़ा है या नहीं, और उसके आगे के जो पूरे प्रोसेस है उसको कंटिन्यू करेगा। फिलहाल यहाँ पे बता रहा है हमारे पास कौन सा वर्जन अवेलेबल है, अपग्रेड करने का प्रोसेस भी बता रहा है। अगेन स्क्रॉल डाउन करते हैं तो एरर में क्या शो कर रहा है, एरर में बोल रहा है unable to connect to a device over USB, यानी यूएसबी से हमारे डिवाइस से कनेक्ट नहीं हो पाया। एक बार चेक करते हैं, हो सकता है हमारे डिवाइस पे पॉपअप आया हो। तो यहाँ पे आपको एक पॉपअप विजिबल होगा जो कि यूएसबी डिबगिंग की परमिशन मांग रहा है। मैं इसे अलाउ कर देता हूँ और अब फिर से इस कमांड को एग्जीक्यूट करके देखते हैं कि अलाउ करने के बाद क्या ये कनेक्ट करेगा या नहीं करेगा। तो जब आप लोग इस कमांड को एग्जीक्यूट करें अपने डिवाइस को अनलॉक रखेगा, बिकॉज वहां पे एक पॉपअप आएगा यूएसबी डिबगिंग का अप्रूवल लेने। अप्रूव हम कर चुके हैं और आप देख सकते हो यहाँ पे इसने पूरे प्रोसेस को एग्जीक्यूट करना यानी पूरे मोबाइल डिवाइस को स्कैन करना स्टार्ट कर दिया है। जल्दी हमें कंफर्म कर देगा कि हमारा डिवाइस इसके हिसाब से वर्नेबल है या नहीं, और उसकी एक रिपोर्ट बना देगा, जिस रिपोर्ट को हम अच्छे से डिटेल में चेक भी कर सकते हैं। सो स्टूडेंट्स, यहाँ पे हमारा स्कैन कंप्लीट हो चुका है। अगर आप स्कैन को देखें तो इसमें बस कुछ कुछ जगह पे इसने बेसिक एरर्स दिखाए हैं, जैसे कि अगर आप यहाँ स्क्रॉल अप करें से तो आप देख सकते हैं यहाँ पे सब कुछ सही है, फिलहाल तक का पूरा प्रोसेस बिल्कुल सही है, टूल्स बिल्कुल ओरिजिनल है, ये इसने यहाँ पे कंफर्म करे हैं। लेकिन यहाँ अगर आप देखें तो ये बोल रहा है कि सर आपने कुछ सस्पिशियस कंटेंट हमें यहाँ पे देखने को मिला है, कुछ बेसिक सेटिंग्स है जो आपने चेंज कर रखी है। उसके अलावा स्क्रॉल अप करें तो और यहाँ पे ये बता रहा है कि भाई एक आपने मॉड्यूल यहाँ पे रखा हुआ है जो नॉर्मली रूटेड डिवाइस होने पर आप ऐड करते हैं, तो अगर आपका डिवाइस रूटेड है वो आप यहाँ से हटा दीजिए। तो कुछ कुछ बेसिक इसने कॉन्फ़िगरेशन चेक करके मुझे बताइए कि इसके हिसाब से क्या सेफ्टी है और क्या वल्नरेबिलिटीज हैं। खास बात यह है कि हम इसको और अपडेट करके चेक करना चाहेंगे, यानी हम एक कमांड रन करेंगे आईओसीज का एक पैकेज डाउनलोड करेंगे, यानी इंडिकेटर्स का जो बताते हैं आपके सिस्टम कॉम्प्रोमाइज हुए कि नहीं हुए। आप कह सकते हो सेट ऑफ टूल्स हैं, लाइब्रेरीज हैं जो स्कैन करेगी मोबाइल को और भी ज़्यादा डिटेल में कुछ और भी रूल्स को स्कैन करेगी। तो यहाँ पे मैं कमांड रन करेंगे M V T dash android download I O S C और ये लिख के जैसे ही एंटर प्रेस करेंगे तो जितने भी इंडिकेटर्स हैं उसका इंस्टॉलिंग प्रोसेस यहाँ पे स्टार्ट हो जाएगा, आप देख सकते हैं। तो ये लगातार वो सारे इंडिकेटर्स को इंस्टॉल कर रहा है जो हमारे लिए ज़रूरी है और ये प्रोसेस कंप्लीट हो चुका है। अब हम एक बार फिर से चाहें तो डिवाइस को स्कैन कर सकते हैं, तो ये लेटेस्ट इंडिकेटर्स के हिसाब से शायद और भी अच्छा चेक कर पाए और हमें और कंफर्म कर पाए कि इसके हिसाब से डिवाइस वल्नरेबल है या नहीं। सो I believe students आप सभी को कंटेंट क्लियर होगा, आपको बस एरर्स पे नजर रखनी है ताकि आपको कंफर्म हो जाए आपका सिस्टम कितना सेफ है और कितना vulnerable. So see you in next topic, thank you.